हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले क्लास नाइन्थ का construction. क्लियर है? तो देखो, बड़ा बहुत छोटा चैप्टर है, मोस्टली मेरे हिसाब से दो लेक्चर में आपका ख़त्म हो जाएगा आज और एक अगला लेक्चर, दो लेक्चर में आपका एंड हो जाएगा। सिंपल चैप्टर है, बट हाँ क्वेश्चन आपको आना चाहिए कि कैसे सॉल्व करना होता है construction के क्वेश्चन को। क्लियर? बाकी आपको थोड़ी सी खुद से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्योंकि बिना प्रैक्टिस के इसमें आपकी एक्यूरेसी नहीं आएगी। ठीक है, कभी-कभी कुछ आप ड्रॉ करोगे बट हो सकता है कुछ गलत ड्रॉ हो रहा है, है ना, तो वो दिक्कत हो सकती है, तो वो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। ठीक है डियर, तो मैं इसमें कैसे बढ़ाऊंगा, मैं आपको थोड़ा सा विजुलाइज भी कराना चाहूँगा कि ये ऐसा क्यों हो रहा है। ठीक है, मतलब इवन ऐसा बोल सकते हो कि प्रूफ के बारे में बात करूँगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। ठीक है डियर, चलो तो construction ये क्लास नाइन्थ वाला चैप्टर है, ठीक है, क्लास टेंथ का नहीं है, ठीक है, क्लास नाइन्थ का, जिसमें मेनली अपन ट्रायंगल बनाना सीखते हैं, perpendicular bisector, angle bisector, angles के बारे में, ठीक है, वो देखते हैं। ठीक है डियर, तो मैं स्टार्ट करता हूँ। चलो सबसे पहले मैं बात करता हूँ Perpendicular Bisector. Perpendicular Bisector नाम से आपको पता है Perpendicular Bisector क्या होता है डियर। ऐसी लाइन जो ला, लाइंस सेगमेंट के परपेंडिकुलर भी हो और उसको बाइसेक्ट बाइसेक्ट भी करती हो, मतलब हाफ भी हो। मीन सपोज मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ डियर, ये मैंने लाइन ड्रॉ करी, ठीक है। अब एक ऐसी लाइन बनाना है जो इसके परपेंडिकुलर भी हो और इसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड भी करती हो। ठीक है, ठीक है, तो मैं सपोज पहले आपके लिए एक एग्जांपल ले लेता हूँ, मैंने स्केल ले लेता हूँ आपके लिए, ठीक है, अपने स्केल को लिया, ये रहा रूलर, ठीक है। मैं कोई भी लेंथ, जैसे ये अपने को ये इंचेज में है ना, तो मैं तो अपने हिसाब से अपने ले लेते। अब मैंने सपोज बोला कि सिक्स सेंटीमीटर या सिक्स इंच की अपन ने एक लाइन ड्रॉ करी, ठीक है। अब अपने को क्या करना है, इसको आधा करना है, ठीक है। ये सिक्स इंच की मैंने लाइन ड्रॉ कर दी, तो इसका बाइसेक्टर ड्रॉ करना है, ठीक है, मतलब ऐसी लाइन जो दोनों को हाफ हाफ डिवाइड करे, ठीक है डियर। तो देखो मैं प्रोटेक्टर कंपास लेता हूं आपका, ठीक है। कंपास से क्या करना है डियर, एक कोने, सपोज मैं कोई भी एक लाइन नाम दे देता हूं, नामकरण जरूरी है, ए और बी बोल दिया। अरे क्या हो रहा है, चल क्यों नहीं रहा, अब चला, ए और बी, ठीक है, दोनों एक्सट्रीम पॉइंट। तो अपन को इन दोनों का Perpendicular Bisector ड्रॉ करना। तो क्या करना है डियर, पहले आपको कंपास, कंपास ही बोलते हैं ना कि प्रोटेक्टर भी बोलते हैं शायद, पता नहीं यार, जो भी, अब मैं तो कंपास ही बोल देता हूँ। कंपास को क्या करना है, एक पॉइंट पे रखना है। सपोज मैंने यहाँ पे रखा ए पे, और इसको हाफ से ज़्यादा ओपन करना है, ठीक है। जैसे ये यहाँ तक है ना, इसका अप्रोक्सीमेट हाफ ले लो, ठीक है। जैसे मेरे मेरे को पता है लगभग हाफ इसका यहाँ पे कहीं आएगा, तो मैं अप्रोक्सीमेट हाफ लूँगा और इससे ज़्यादा ओपन कर देना है, ठीक है। मैंने हाफ से ज़्यादा अप्रॉक्सीमेट ओपन करना है, एक्यूरेट तो आप, अ, मे बी नहीं कर पाओगे, एक्यूरेट कर ही लोगे तो फिर आपको कहाँ ज़रूरत है, बट एक्यूरेट भी अपने को लेना नहीं, अपने को अप्रॉक्सीमेट हाफ लेके हाफ से ज़्यादा ओपन कर लेना है। पूरा भी करोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं, बट हाफ से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब क्या करना है, इसको क्या करना है, ऊपर यहाँ पे एक कट लगाना है इस तरह से, ठीक है। सपोज मैंने एक कट लगा दिया, एक यहाँ पे लगाया, ठीक है। सेम उतना ही खुला हुआ होना चाहिए, ठीक है, सेम उतना ही खुला होना चाहिए। सॉरी मैं हम्म, इसको वापस यहाँ पे लगा, यहाँ पे मैं एक कट मार देता हूँ, वापस मार रहा हूँ कट, एक ही आपने कट मार दिया। उतना ही खुला हुआ होना चाहिए, जितना खुला हुआ था ना उतना ही खुला हुआ होना चाहिए। एक नीचे भी कट लगाना, ठीक है। तो मैं इसको नीचे ले आता हूँ, तो देखो यहाँ से मैं एक नीचे भी कट लगा लेता हूँ, ठीक है, ये नीचे कट लगा लिया, ठीक है, क्लियर। यहाँ पॉइंट लिया, यहाँ से एक ऊपर कट, एक नीचे कट। अब इसका क्या करना है, इसको उतना ही खुला रखना है डियर, और पॉइंट को इस पे ले आओ, ये वाले पे, बी पे, उतना ही खुला रखना है, ये बात ध्यान रखना, बी पे लिया है, ठीक है, उतना ही खुला होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। अब क्या करना है आपको, उतना ही खुला रख के जो कट यहाँ से दो मारे थे वैसे वैसे इससे भी मारना है, ठीक है। तो सपोज मैंने एक कट यहाँ पे लगा लेता हूँ, एक कट मेरा ये मिला, ठीक है, सेम कट उतना उतना ऊपर से भी, ऊपर भी एक कट लगा देता हूँ, ये एक मेरा कट इधर हुआ, ठीक है डियर। तो ये आपके अपने दो कट हो गए, ठीक है, प्रोटेक्टर की हेल्प से। अब क्या करना है, अब क्या करना है, इन दोनों को, ये दोनों पॉइंट जहां पे भी आपके मीट कर रहे हैं, ये दो पॉइंट, ठीक है, ये दो पॉइंट जहां कट करें, ठीक है, ये दो पॉइंट, इन दोनों पॉइंट को मीट करवा दो। तो मैं इन दोनों पॉइंट को मीट करवा देता हूँ सपोज कोई लाइन से, ठीक है, ग्रीन लाइन ली, दोनों पॉइंट से पास होनी चाहिए, नहीं हो रही है ये लाइन, हम्म, में थोड़ी सी हो सकता है एक्यूरेसी गड़बड़ हो, उसके रीजन से अपना हल्का सा डायग्राम डाइवर्ट कर सकता है, ठीक। अब जो ये लाइन हुई ना डियर, ये इसके परपेंडिकुलर भी होगी और हाफ भी होगी, ठीक है। परपेंडिकुलर हाफ का मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, अप्रॉक्सीमेट थ्री होनी चाहिए, तो देखो एग्जैक्ट थ्री आई है, थ्री इधर रही, थ्री उधर रही, तो देखो आपकी एकदम हाफ हुई है। और इसके परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर चेक करने के लिए अपने पास एक डी होता है, अच्छा इसको प्रोटेक्टर बोलते हैं, उसको कंपास बोलते हैं, चलो जो भी है, ठीक है। इस डी से या प्रोटेक्टर से अपन चेक कर लेते हैं, देखो 90 पे आ रहा है एग्जैक्ट, तो परपेंडिकुलर भी है और उसको बाइसेक्ट भी कर रही है ये लाइन सेगमेंट, ठीक, सॉरी ये लाइन सेगमेंट, इसको बोल देता हूं एम एन, ठीक है, है ना, ये आपके परपेंडिकुलर भी है और बाइसेक्ट। अब मैं इसका थोड़ा सा आपके लिए प्रूफ पे जाता हूं कि प्रूफ कैसे होगा, ठीक है, इसको उड़ा देते हैं, है ना, इसके प्रूफ की बात करता हूं, ठीक है, ये मैं मिटा देता हूं इसको, है ना, वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का काम खत्म हो गया। अब मैं प्रूफ की बात, देखो मैं इसको इससे मीट करवा देता हूं और इसको इससे मीट करवा देता हूं, ठीक है, ये दोनों मीट करवा दिया, ठीक है। सिमिलरली इसको इससे मीट करवा दो, इसको इससे मीट करवा। वैसे तो देखो मैं क्या करता हूँ डियर, जो ये, अ, प्रोटेक्टर की हेल्प से क्या करता हूँ डियर, जो पहले था ना उतना ही खुला हुआ है क्या अभी भी? हाँ उतना ही खुला हुआ है। मैं क्या करता हूँ इससे पूरा एक सर्कल, ये जो मैंने छोटा सा आर्क बनाया ना, वो छोटा सा आर्क नहीं लेके मैं पूरा सर्कल ड्रॉ करता हूँ। सपोज, अच्छा ये मैंने पूरा सर्कल ड्रॉ करा, ठीक है, आप समझ रहे हो, मैंने पूरा एक सर्कल ड्रॉ करा आर्क नहीं करके, ठीक है। सेम काम इधर से भी कर लेता हूँ, इस पॉइंट से, ठीक है, उतना ही खुला हुआ है तो कोई दिक्कत होगी नहीं अपने को। हाँ, दूसरा नया कलर ले लेते हैं इसके लिए, ये दूसरा आर्क, दूसरा सर्कल ड्रॉ करा, ठीक है। ओह सॉरी सॉरी सॉरी, अब ज़्यादा सही रहेगा। ये क्या करा था डियर अपन ने, दोनों से एक एक आर्क ड्रॉ कर दी, ठीक है। इसको मट-, मिटा देता हूँ, इसको भी हटा देता हूँ, इसको भी हटा देता हूँ। अब देखो, अब देखो एक बात समझ में आ रही है क्या डेटा बेटा, ये जो है ना, इसको मान लेता हूँ पी क्यू, ये अपन ने सर्कल में पढ़ा था, ये इसकी कॉमन कॉर्ड है, शायद सर्कल में कहीं मैंने प्रूव करवाया होगा या फिर क्वेश्चन में कहीं ना कहीं डिस्कस करा होगा। ये इसकी कॉमन कॉर्ड है, कॉमन कॉर्ड सर्कल के सेंटर को मीट कराने वाली लाइन सेगमेंट को, सॉरी, हाँ, लाइन सेगमेंट के परपेंडिकुलर होता है, परपेंडिकुलर, इसको हाफ नहीं करता है, बट इन दोनों सर्कल की रेडियस सेम है तब उसको क्या करता है, दोनों को मीट कराने वाले लाइन सेगमेंट को हाफ भी करता है, ठीक है। मैं वापस बता देता हूँ, इफ दोनों सर्कल की रेडियस सेम है, उसकी कॉमन कॉर्ड होती है, वो दोनों के सेंटर को मीट कराने वाले लाइन सेगमेंट के परपेंडिकुलर और उसका आधा होती है, ठीक है डियर। तो ये बात आपके हो गई। देखो प्रूव करने के लिए मैं क्या करता हूँ, इन दोनों ट्राइंगल को लेता हूँ, ये वाला और ये वाला ट्राइंगल, मतलब ट्राइंगल ए पी एन और ट्राइंगल बी पी एन और बी पी क्यू, ठीक है। दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए क्योंकि देखो ये इसकी रेडियस है, ये भी रेडियस है, तो डबल टिक डबल टिक ले लिया, इस सर्कल की रेडियस है। सिमिलरली ये भी तो उसी रेडियस का सर्कल है, तो ये दोनों भी इक्वल हो गया, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखोगे तो triangle A P A P, अच्छा यहाँ पे भी पी लिखा हुआ है, इसको मैं चेंज कर लेता हूँ, आर ले लेता हूँ। ए पी एन, एन नहीं है sorry, A P Q is congruent to triangle B P Q, ठीक है, दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए। अब जैसे ही कॉन्ग्रुएंट हुआ तो उसके करस्पॉन्डिंग पार्ट इक्वल हो जाएंगे। तो सपोज ये ले लेता हूँ, ये अल्फा होगा तो डियर ये भी अल्फा होगा, ठीक है। अब ये दोनों ट्राइंगल लेते हो, ये दोनों, ये दोनों ट्राइंगल भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। Triangle A P, triangle A P R is congruent to triangle A P R, A P R is congruent to triangle B P R, ठीक है। दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए। कॉन्ग्रुएंट जैसे ही हुए तो आपका देखोगे ना तो ए आर इक्वल टू कैसे कॉन्ग्रुएंट हुए, देखो ये कॉमन साइड है, ये एक साइड इक्वल है दोनों की और बीच का एंगल इक्वल है, तो दोनों कॉन्ग्रुएंट होंगे ट्राइंगल। तो मतलब ए आर इक्वल टू क्या हो जाएगा डियर, आर बी, और angle P R A is equal to angle P R B, ठीक है। तो दोनों इक्वल होंगे, तो दोनों इक्वल होंगे तो ये टोटल 90 है, तो दोनों कितना होगा, टोटल 180 है, तो दोनों कितना हो जाएगा आपका डियर 90 90। तो ये एक सिंपल सा प्रूव है। प्रूव ऐसे आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं, ये तो आपके समझने के पर्पज़ से बताइए कि आपको थोड़ा सा समझ में आ जाए, बाकी याद रखने की ज़रूरत नहीं। बट Perpendicular Bisector कैसे ड्रॉ करते हैं वो आपको ज़रूर आना चाहिए। क्लियर डियर? हम्म। अगला आता है dear perpendicular from a point P, ठीक है डियर। तो देखो अगेन अपन ले आते टूल, मैथ्स, कंपास, प्रोटेक्टर और रूलर, ठीक है, तीनों ही लिया है। हम्म। अब डियर इस बार क्या करना है मेरे को, इस बार परपेंडिकुलर ड्रॉ करना, बट कोई दूर पॉइंट से करना है। मतलब सपोज मैंने एक, अ, लाइन ड्रॉ करी 5 सेंटीमीटर की, ठीक है, 5 इंच है यहाँ पे तो इंच ले लेते हैं अपन तो, ठीक है। ये 5 इंच की एक लाइन ड्रॉ करी, शायद थोड़ी बड़ी ले लेते हैं यार, है ना, ज़्यादा थोड़ी बड़ी लेंगे ना तो थोड़ा सही रहेगा। 5 नहीं लेंगे डियर, 7 ले लेता हूँ मैं थोड़ी सी, ना समझने के लिए थोड़ी आसानी रहेगी। हम्म, मिटा दिया मैंने, चलो कोई ना, ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी उसकी। हाँ, अब क्वेश्चन क्या है, ये एक लाइन है ए बी, अब एक पॉइंट है आपके पास सपोज पी यहाँ पे, ये P, ये एक पॉइंट है P। अब डियर क्या करना है, आपको इस पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है इस लाइन पे। तो बोलेंगे बच्चे, बोलेंगे बहुत सर ये तो अभी अपन ने ड्रॉ करा। बेटा उसमें अलग था, उसमें क्या था, ये लाइन थी, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ करा, तो ये परपेंडिकुलर यहाँ से पास हुआ, इसका बाइसेक्टर होता है परपेंडिकुलर, बट ये P पॉइंट इधर साइड में है, इधर नहीं है, तो ये परपेंडिकुलर P से भी पास होना चाहिए। ये बात है मुद्दे की, मतलब ये परपेंडिकुलर तो होना ही होना चाहिए, बाइसेक्टर नहीं बोला है मैंने, परपेंडिकुलर बोला है। इस P पॉइंट से ऐसी लाइन डालनी है जो इसके परपेंडिकुलर हो। तो बच्चा बोला अरे गुरुजी ये लाइन बना दी यार, ये परपेंडिकुलर नहीं, ऐसे नहीं बनानी, इसका एक तरीका होता है, ठीक है। तो वही तरीका अपन सीख लेते हैं, ठीक है डियर। यार लाइन बहुत छोटी लग रही है, चलो कोई ना, जो भी है। देखो इसके लिए क्या करना है, अगेन पॉइंट अपने को जो आर्क है अपने पास उसको P पॉइंट पे लेना है, ठीक है। अब अगली बार अगेन अपने को आर्क ओपन करना है, बट ध्यान रखना है कि आर्क ऐसे ओपन करके कट करो ना, तो इस लाइन को यहाँ से कितना ही ओपन कर दो। सपोज मैंने इतना ओपन करा, ठीक है, है ना। अब देखो कि आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना ओपन करते हो, कितना करना चाहिए वो अभी समझ में आएगा कि आप कुछ आपकी इच्छा से ओपन कर दो एक बार, तो फिर यहाँ से ऐसे कट मार दो। अब देखो इसमें क्या स्पेशलिटी है डियर कि आर्क इतना कट करना चाहिए, इस लाइन को यार बढ़ा देता हूँ मैं थोड़ी सी, ठीक है। आर्क में अपने को आर्क इतना ओपन करना है ताकि इस लाइन को दो जगह कट कर दे, ठीक है डियर, इस लाइन को दो जगह पे कट कर दे, बस ये ध्यान रखना है, ठीक है। आर्क को इतना ओपन करना है कि लाइन को दो जगह क्या कर दे डियर, कट कर दे, ठीक है। अब हो सकता है कभी-कभी नहीं कट करे, बाहर कट करे, तो फिर क्या करना पड़ेगा, इसको एक्सटेंड करके कट करवाना पड़ेगा, ठीक है। इसको एक्सटेंड करके फिर यहाँ कहीं कट करवा रहा हो तो वहाँ पे भी करवा सकते हो, बट मोस्ट ट्राई आप यही करो कि वो दो लाइन को दो पॉइंट पे कट करे। तो सपोज मैंने एक पॉइंट लिया P, एक लिया Q, ठीक है, एक मैंने ले लिया P, एक ले लिया Q। अब डियर PQ का Perpendicular Bisector ड्रॉ करना है, क्या है, PQ का Perpendicular Bisector, ठीक है। तो मैं PQ का Perpendicular Bisector ड्रॉ करने जा रहा हूं, ये रहा इस PQ का। अभी जो अपन ने सीखा था वैसे ही Perpendicular Bisector अपने को ड्रॉ करना है PQ का। तो देखो, अच्छा P मैंने ऑलरेडी ले रखा था ना, तो MN ले लेता हूँ, M N ले लेता हूँ, ठीक है, इस एम एन का Perpendicular Bisector ड्रॉ करना। तो Perpendicular Bisector ड्रॉ करना अभी अपन ने सीखा था, क्या करते हैं, एम एन का करना है, पूरी लाइन का नहीं, एम एन का। तो एम एन इतना है तो इसको आधे से ज़्यादा अपन थोड़ा सा ओपन कर दो, फिर क्या करेंगे अपन ऊपर ले जाके एक कट कर देंगे, ठीक है। तो मैंने एक कट मारा, ठीक है, वो उतना ही ओपन करके नीचे भी एक कट मार देंगे, ठीक है, एक कट मार दिया, ठीक है। अब उतना ही ओपन रखना है और एम पे ले जाना है, एम से एक नीचे कट लगाना है। कुछ गड़बड़ हुई, कुछ गड़बड़ हुई, कुछ गड़बड़ हो गई, रुको दो मिनट। ये जो अपन ने आर्क बनाया ना वो मूव कर गया मेरे को लग रहा है, या तो वापस एक बार बनाते हैं। ये पी पॉइंट लिया ना, ये पी पॉइंट से नहीं हुआ है, वापस एक बार लेता हूँ, सॉरी, ठीक है। यहाँ पी पॉइंट लिया, पी पॉइंट से आर्क को ओपन करा, यहाँ पे कट लगाया एक, ठीक है, यहाँ पे कट हुआ। ये मैंने लिया एम, ये लिया एन। अब एम एन का बाइसेक्टर ले लेता हूँ मैं। तो एम एन का बाइसेक्टर कैसे बनाना है वो अपने को पता है, आधे से ज़्यादा ओपन करना है, आधा ये पूरा, ये आधा से ज़्यादा अप्रोक्सीमेट यहाँ पे आएगा, ओपन करा, फिर ऊपर ले जाके यहाँ पे सपोज एक कट मार दिया, ठीक है। सेम उतना ही ओपन रखना है, नीचे भी कट मारना है अपने को, नीचे भी एक कट मार दिया, वही अपने को एम पे ले जाना है, ठीक है। एम से एक ऊपर कट मारना है। क्या दिक्कत हो रही है, गड़बड़ हो रही है कुछ, यहाँ से भी एक कट मार दो, ठीक है। अब एक लाइन ड्रॉ करनी है जो इन दोनों मतलब इससे पास हो जाए, ठीक है। हाँ सही है, सही है, सही यार, उस टाइम भी सही था अपना। अब देखो, अब ये जो लाइन है ना डियर, ये इसके परपेंडिकुलर होगी हमेशा, आप चेक कर सकते हो, रोटेट हो गया हल्का सा, ये, ये इसके परपेंडिकुलर भी है, हो सकता है हल्की फुल्की एरर रही हो, बट देखो ये इसके परपेंडिकुलर भी है और पी पॉइंट से पास भी हो रही है, ये आपका पी पॉइंट है, ठीक है, पी पॉइंट से। अब देखो इसका जब Perpendicular Bisector ड्रॉ करते हो ना, तो जरूरी ये ऊपर वाला जो हिस्सा करा ना, आप चाहो तो ऊपर और नीचे हिस्से में से एक कर लो। सपोज ये ऊपर वाला मत करो, नीचे वाला ही दो कट करके उसको पी से सीधा मिला दो, तो वो हमेशा ऐसे ही होगा, क्योंकि इन दोनों से जो पास होगा ना वो हमेशा पी से पास होगा ही होगा। क्यों, अब देखते क्यों। देखो सपोज ये सर्कल का मैंने हिस्सा बनाया, पूरा बनाता तो एक सर्कल बनता है ना, पूरा कंप्लीट करता तो एक सर्कल बनता। अब देखो ये क्या है, एम एन एक सर्कल की क्या है, कॉर्ड है। अब कॉर्ड का अपन Perpendicular Bisector ड्रॉ कर रहे हैं बाबा, तो वो कहाँ से पास होगा, पी आपका सेंटर था, क्योंकि पी से ही तो आपने आर्क ड्रॉ करा, मतलब पी आपका सेंटर है, और उस सेंटर का, अ, उस कभी भी कोई सर्कल की कॉर्ड होती है उसका Perpendicular Bisector ड्रॉ करते तो वो आपके सर्कल के सेंटर से ही पास होता है। तो ये आपका हमेशा point P से पास होगा।
ठीक है, तो इसमें कुछ भी आपको डाउट नहीं होना चाहिए, पी से पास तो होना ही होना है उसको, उसके अलावा उसको कुछ ऑप्शन भी नहीं है उसके पास। ठीक है डियर, तो ये एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है कोई भी पॉइंट से, तो दोनों चीज़ें डिफरेंट है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर अलग है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना कोई भी पॉइंट से वो डिफरेंट है, तो कोई भी पॉइंट से आप ड्रॉ कर सकते हो। ठीक है डियर, चलो नेक्स्ट मूव करते हैं। अगला है डियर आपका एंगल बाइसेक्टर। ठीक है डियर, एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करना। अगेन अपने हथियार ले आते हैं अपन मैदान में, कंपास, रोलर और प्रोटेक्टर। ठीक है, चलो एंगल बाइसेक्टर। एंगल बाइसेक्टर क्या होता है डियर? सपोज मेरे को जैसे ये रही लाइन मेरे पास, ठीक है, कोई भी मेरे को एंगल बनाना है, ठीक, मैंने एक एंगल बना लिया, ये बना क्यों नहीं, कुछ ड्रॉ क्यों नहीं हो रहा है? ये 80 डिग्री बनाना चाह रहा हूँ, बन नहीं रहा है अपने से, नहीं तो ऐसे भी नहीं बन रहा है, ऐसे भी नहीं बन रहा है, ये रुको, सब बन ही नहीं रहा है ये एंगल कैसे ड्रॉ होता है। चलो देखो जो भी अपन, अपन बना लेते हैं अपने लेवल से, ठीक है, बाद में देखेंगे इसको, इससे बाद में निपटा जाएगा। ठीक है, मैं सपोज स्केल ले लेता हूँ आपके लिए, ये मैंने एक स्केल लिया, ठीक है, कुछ भी एक लाइन बना दी, इसका इस पर कोई मैं एंगल बना लेता हूँ। ठीक है, सपोज मैं 80 डिग्री बना लेता हूँ, ठीक है, या 70 डिग्री बना लेता हूँ। 70 का पॉइंट ये रहा, ठीक है, इस पॉइंट को मीट करवा देता हूँ इससे, ठीक है, डायरेक्ट सिंपल लाइन लेके ये रहा आपका एंगल, ठीक है, ये आपका 70 डिग्री हो गया। अब इसका नामकरण कर लेते हैं ए बी और ये मान लेता हूँ सी। अब इसका एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करना है, मीन डियर ऐसी लाइन जो इन दोनों एंगल को क्या करे, आधा आधा करे। एक लाइन जो 35 पे ड्रॉ हो, मतलब 35 पे, एक तो आपके पास, अ, कंपास है ही, और सॉरी प्रोटेक्टर है, उसकी हेल्प से कर सकते हो, अदरवाइज दूसरा तरीका अपन देखते हैं क्या करना है। ए पे आपको आर्क रखना है, ए पे आर्क रखने के बाद आपकी इच्छा हो जितना खोल दो, इतना खोल दो, इतना खोल दो, इतना खोल दो, जो इच्छा हो, थोड़ा सा ढंग का खोल देते है ना, थोड़ा अच्छा दिखे। तो यहाँ से मैंने एक आर्क ले लेना है, ठीक है, यहाँ तक पूरा बना दो, कितना भी बना दो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बट ये एक मैंने आर्क ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब क्या करना है, आपको इस पॉइंट पे आना है। अब आपका जो पुराना आर्क ओपन था, ठीक है, जितना रखो थोड़ा कम कर दो, है ना, कुछ भी कर लो, बट जनरली अपन ये पढ़ते कि ये जितना यहाँ पे रख के इसको मुंह ओपन कर दो कि यहाँ तक आ जाना चाहिए, ठीक है। जनरली अपन ये लिखते हैं, बाकी कितना भी लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब इसको क्या करना है, ये जितना ओपन करा इसके बराबर ओपन कर लिया, फिर एक कट यहाँ से लगा दो इधर, ठीक है, एक कट इस पॉइंट जा पे, इस पॉइंट पे जाके एक बार वहाँ कट लगा दो, ठीक है, एक यहाँ पे, अरे बाहर चला गया, ठीक, यहाँ से वापस लगाना पड़ेगा एक बार कट, थोड़ा हल्का फुल्का एरर रह जाता है, है ना। चलो अब इस पॉइंट, इस लाइन को उससे मीट करा दो, नहीं रेड से बना लेते इसको, इससे मीट करा दो, तो ये जो एंगल, अरे अरे आ जाओ भाई साहब, तुम, तुम्हारा काम खत्म हो गया, ठीक है। ये जो एंगल लाइन बनेगी ये इसका हाफ होगा, आप चेक कर सकते हो, इवन यहाँ पे लेके आया मैं, देखो 35 पे बन रहा है, ठीक है। हो सकता है थोड़ा सा ह्यूमन एरर, मतलब मेरे से इसलिए हो रही एरर, आपसे उतनी नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी, एग्जैक्ट आएगा क्योंकि मैं तो उसके हेल्प से बना रहा हूँ आपको समझाने के लिए अच्छे से, ठीक है। तो ये एंगल इक्वल हो जाता है, तो दोनों एंगल इक्वल हो गए। अब सपोज आप इसका प्रूव चा-, चाहते हो तो मैं इसको मीट करवा देता हूँ, मैं इसको मीट करवा लेता हूँ, ये दोनों ही ट्रायंगल आपके कॉन्ग्रुएंट है। कैसे? ये टोटल आपका शायद, अ, 70 डिग्री था, है ना, तो ये आधा आधा कितना हुआ, 35 डिग्री, 35 डिग्री, ठीक है। ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है। कैसे देखो, यहां से मैंने जो आर्क मारा था, ये लेंथ आर्क की और ये लेंथ आर्क की सेम है, तो ये सपोज एक्स है तो ये भी एक्स है, ठीक है। ये आर्क की लेंथ और ये आर्क की लेंथ सेम है, तो दोनों एक्स एक्स है, ठीक है सर। और क्या हो सकता है, और देखो यहाँ से जब मैंने ये सर्कल, ये सेमी, ये इधर से ऐसे ड्रॉ करा तो इसकी रेडियस एक ही रही होगी, तो ये भी आर होगी, तो ये भी आर होगी, ठीक है। ये दोनों रेडियस एक है, यहाँ से आर्क आर्क सेम मारे तो बराबर हो गया। ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए, एक्स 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 और आर बीच वाली कॉमन साइड, तो दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट। तो ऐसा आपका सिंपल सा इसका प्रूव है, है ना, देखना चाहो तो, अदरवाइज कहीं ज़रूरत पड़ती नहीं है प्रूव की तो, है ना। तो ये तो आपके समझने के लिए मैंने बता दिया, ठीक है। तो ये कंप्लीट आपका ये हो गया एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करना, क्लियर। और जब भी अपन ड्रॉ करते उनकी अपने को लिखनी पड़ती है स्टेप, है ना। तो स्टेप क्या लिखना है, जो आपने करा है अपनी अपनी लैंग्वेज में लिख लो। मैंने ये लाइन ड्रॉ करी, फिर 70 डिग्री बनाया, फिर मैंने आर्क को ओपन करा, फिर एक आर्क बनाया, इस आर्क का नाम दे दो पी क्यू बनाया, फिर पी से मैंने एक आर्क मारा, फिर क्यू से एक आर्क मारा, तो मैंने को एक आर्क पॉइंट मिला, आर को ए से मीट करवाया, तो लाइन सेगमेंट 35 डिग्री। तो आपको अपनी भाषा में लिखना है, जो भी लिखना है लिख लो, ठीक है। वो मैं लिखा लिखा पढ़ी नहीं कर रहा हूँ, आप इतना आप समझदार हो, आप कर सकते हो। क्लियर डियर? तो आज के लेक्चर में अपन इतने यहीं पे रोक लेते हैं। अ, बहुत सारा अपन ने कुछ चीज़ें पढ़ी है, अ, अच्छी, अ, नहीं भी हो सकती किसी के लिए, हो सकता है नहीं तो नो डाउट जिनने भी पढ़ी होगी तो उनके लिए प्रूफ तो नया होगा एटलीस्ट, ठीक है। कमेंट करके ज़रूर बताना कि प्रूफ आपको कैसा लगा, आपने नया पढ़ा है प्रूफ कि हाँ सर मैंने कभी नहीं पढ़ा, अभी ही पढ़ा है, तो भी कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अ, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। पहली बार बोल रहा हूँ, पता नहीं क्या ही मन हो गया आज, है ना, अदरवाइज बोलता नहीं। इफ़ आपको पसंद आता है तो, अदरवाइज नहीं भी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि चैनल को वही सब्सक्राइब करना चाहिए जो आपको अच्छे लगते हो। मैं भी वही करता हूँ, जो मेरे को अच्छा लगता है उसी चैनल को सब्सक्राइब करूँगा, ठीक है। तो मेरे कहने पे तो आप ऐसे भी नहीं करने वाले, क्योंकि आप समझदार हो, आपको अच्छा लगता है कंटेंट। अ, साथ में अपना Telegram Group है, वहाँ पे भी जुड़ जाइए, वहाँ पे भी आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। क्लियर डियर? तो होप आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा, ठीक है। मैंने थोड़ा क्रिएटिव, अ, मीन ज्योमेट्री को यूज़ करके बताना कि ट्राई करिए, क्योंकि जनरली स्कूल वगैरह में होता है कि अपन बोर्ड पे उतनी ज्योमेट्री यूज़ नहीं कर पाते। अ, मैंने भी देखा है बोर्ड पे अपन नहीं कर रहा, बट स्मार्ट बोर्ड है तो अपने पास उसका बेनिफिट उठा लेते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.